जी की बातों को आपने सुना, उनका कहना है कि जब विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं होता, तो वो इस करने से चोर शराबा करता है। आप से जानने चाहूंगे एक विपक्ष की तौर पर इस बार आप क्या कुछ मुद्दे यहाँ पर उठाएंगे और क्या विपक्ष चाहती है इस बार का बजट कैसा हो क्या कुछ खास हो स्रिष्टी जी सबसे पहले तुम्हें उत्तर प्रदेश के आज बजट को लेकर जो चर्शा हो रही है हम समझते हैं इस पर सत्ता पक्ष को भी और विपक्ष को भी उत्तर प्रदेश की जनता के प्रती पूरी जिम्मेदारी के साथ पूरी प्रदेता के साथ पूरी इमानदारी के साथ बहस करना चाहिए चाहे सदन हो और चाहे मीडिया के एक चैनल पर बैठकर के बहस की बात हो हम सभी लोग चाहए आप हैं लोकतंत्र के चवत्य अर्स्तंभ हैं और चाहए हम राजनेतिक दल, राजनेतिक पतनेधी कारीकरता उत्तरपदेश की जनता के लिए उत्तरपदेश के विकास के लिए एक जवाब दे है जिम्मेदारी के साथ इस पर बहुत चर्चा करने कि सरकार की जिम्मेदारी होती है कि विपक्ष को पुरा सम्मान देते हुए उनकी बात का आदर करें किसी भी सत्ता के लिए किसी भी सरकार के लिए जितनी ही जिम्मेदार, जितनी ही महत्पूर्ण सत्ता पक्ष है उतनी ही महत्पूर्ण विपक्ष है दोनों ही जनता के द्वारा चुन करके आते हैं एक कुछ सीटे जादा पा जाते हैं जो सरकार में हो जाते हैं और कुछ सीटे कम हो जाती हैं तो विपक्ष में रहते हैं मैं कहना चाहता हूं कि भारती जनता पार्टी के लोगों को उत्तर प्रदेश के जनता ने जितनी बड़ी जनादेश दिया है उत्तर प्रदेश के 2017 चुनाओं में उसका आदर करना चाहिए, उसका सम्मान करना चाहिए बिल्कुल समान तो किया जाने चाहिए लेकिन देवेत्र ची कहीं सवाल मेरे यह भी जनता पार्टी को अपने एहंकार को छोड़ करके एक समरस्ता का वातावर बनाना चाहिए एक मानवता एक मानवियों संबेदन सीलता दिखानी चाहिए इहंकार कहां दिاخाई दे रहे, इस अपको बिज़ liksom कानून ब्योष्था का मुधा, सृष्वी जी यह आप भी देखते हैं, हम भी देखते हैं, प्रदेश की जनता जानती है कि जितने जो सोर उलास के साथ प्रदेश की जनता ने भायति जनता पारटी के सरकार को बनाने का काम किया था मैं कहना चाहता हूँ वो चारो दिसाओं में प्पेल है कानून ब्यौस्था कि जब आप नवीन जी देंगे इसका देविंदर जी रोखना चाहूंगे आज में तहना चाहता हूं कि विकास के जितने भी सौपान जितने भी वादे इन्हों ने अपने मेनुफेस्टों में किया था वो हम समझते हैं कि बिलुकुल और बिलुकुल कोई प्रॉय करने काम नहीं लगा है